दोस्तों जैसे की हम डिसकुस करेंगे इस प्लान के बारे में जैसी की अब देख सकते हैं 28 feet by 30 मतब 40 feet का plan है इने 28 feet by 40 feet का plan है इस plan का पुरा detail हम शेयर करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों आप को देख सकते हैं हमने जिसकी सारा कॉलम्स टेन इच का प्रोएट के प्लान डीजैन के हिसाब से दूस्टों यहाँ पे मिनिमम जो कॉलम का साइज आप रखें तो दस इंच भाइज रखें और मैक्सिम डिपेंड करा इस पैन पर यहाँ पर हमने टेन इंच का कॉलम्स रखा ह आजिके सकते हैं और स्टेर 2000 देखनी कर बात करें तो हमने हीजिए इस प्रकार से यह लाए जिए दो आप सार रह हैं तो यहां पे यह दो बात करेंगे golf कि पुछ से रहां ना सब्सक्रदभा पतर फैक्सेंगे再來 दिखाया और दो साइट क्लोज पीछे में पीचे में ख्लोज दिखाया इसलिए पांच इंच की वाल प्रोवाइड किया देख सकते हैं यह फाइव इंच की वाल है उसके बाद यहां पर भी आपको पांच इंच मोटाइक की वाल मिलेगी तो इसको भी वर्टे के लिए रख हैं या फिर लेबल के इसाब से आपके एरिया में वाटर लगिंग है रोड है उसके इसाब से प्लीन थाइट प्रोवाइड करें यहां पर जिसे की प्लीन थापको मिलने वाला है दो तो यहां पर देख सिकते हैं नहीं होगा और अपका नहीं होगा और यहां से in राइगे तो अब देख सक्कते हैं एक a indulire Introdu से अभी बना सकते हैं तो यहां पर वाउस्ताफ आप को यहिंए आपको मिलजाएका it गेस्ट्रूम ऐसे बेड्रूम यूटिलाइज कर सकते हैं तो इसका हम पार्टिशन वाल लेंगे पहले प्रोवाइड कर लेंगे सारा होगे इंसाइड वाल पांच इंच मोटाइगी है और यहां पर दोर जो आएगा गेस्ट्रूम में जाने के लिए तो यह आपको तो 3 फिट का भी डाल सकते हैं तो हिआ पर सिवन फिट के ओबर 2 फिट का वाल आएगा तो देख सकते हैं यह से ऑइशन रहेगा जिसे आप हॉल से भी इसका मतब़ा डोर रखा गया है तो यहां के ओठा रूम ढलत एक दीखा यहां तो दिरू जो आपको। तो इस प्रकार से दूस्तों यह वाल आपको मिल जाएगा गेस्ट रूम के साथ आटच बातरूम उसके बाद अंदर में आएंगे हाल एरिया में आते हैं उससे पर यहां पर एक बेडरूम मिलेगा तो इसका भी पार्टेशन वाल लेंगे और यहां पर पांच इंच मोड़ा दिख सकते हैं यहां पर नीचे से हमने एक घोर दिखाया हमने लुकूरा बिस्वास साथ एैंगे यहां पर दरौजा मिलेगा पर तीन फीड का वाल मिल जाएगा तो वेंटिलेशन बात्रूम और बेड्रूम का दोनों होपाय प्रोपर तो यहां पर कॉमन बात्रूम मिलेगा दोस्तों का मिजर्मेंट आपको बाद में शेयर करेंगे सबसे पहले इसका डूर बात कर लेते हैं डूर आपको दो फिट चेंज भाई साथ फिट का मिलने वाला है सेवन पिट के ऊपर स्टिय वाल तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं यह वाला आपको मिल जाएगा ओटियस और यह वाला बात्रूम आपको यह वाला आपको आपको दुकान बात करेंगे यह उसके बात तो यहां पर भी एक ड sommes में जाने के लिए कभी भी उप 오्टी है त 204 बेड्रूम का और यहां पर दर्वाजा रहेगा तीन फीड वाई साथ वीट एंड तो इस प्रकार से दूस्तों आप देख सकते हैं यह वाल आपको बेड्रूम उसके बाद यहां पर एक बेड्रूम मिलेगा तो इसका भी हम पार्टेशन वाल लेंगे यहां पर कीचन भी ह बेड्रूम भी है तो एक एक करें पर्टेशन वाल साम प्रोवाइड कर लेंगे तो यह वाल आपको कीचन कीचन का स्लाइब दो फीट आट इंच एंड यहां पर स्लाइब आट इंच दो फीट होगे और टू फीट शिक्स इंच बाई सिवन फीट का आपको डूर मिल जाए इस वाल को जावं कॉलम से किनेक्ट करा देंगे तो आप देख सकते हैं यह वाला बैड्रूम दोस्तों यहां पे दोर प्रोईट कर दिया सारा बेड़रुम और करें विंडो की बात करें तो यहां पर सिल लेवल तीन फीट मार्काव करते हैं। मतलब लेएंड से ओड़ से और यह चार फिट बाइचार हुड यहां पर देख् सकते हैं उसके बाद एक जाए हैंगर थे इस उसके बाद विंड्र आपकर बैड़ तो हम यहां पर जैसे की लेवल 7 feet है उसके बाद 4 feet down करते हैं और यहां पर जैसे की बात करेंगी तो एक window यहां पर आ जाएगा इस bedroom में लाइटिंग और वेंटिलेशन प्रोपर के लिए उसका आप देख सकते हैं एक खिरकी यहां पर उसके बाद यहां पर जैसे की आपका ए एक एक window यहां पर आपका जाएगा कीचन के लिए होगे और यहां पर आपको मिलेगा एक window आपको मिल जाएगा इस bedroom के लिए को और का तो इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं Windows का मना opening कर दिया और इंसाइट में आएंगे तो अंदर में तो यहां पर OTS डाला है जैस इसको connect कर देंगे तो आप देख सकते हैं उसका bedroom जो यहां पर है तो इस bedroom के लिए भी यहां पर OTS से हम एक opening प्रवाइड करेंगे ताकि इसका ventilation और लाइटिंग हो जाए यहां से ओगे यह आपको मिल जाएगा तो यह OTS है या रोशन दान जिसे कहेंगे तो यहां पर दोस् देख सकते हैं bedroom guest room उसके बाद यहां पर यहां पर पीछे मिल रहा है उसके बात रूम यहां पर अटच कॉमन उसके बाद डानिंग एरिया furniture साट अप कर दिया हमने उसके बाद कीचन इस साइड में है स्टीर देख सकते हैं और स्टीर के नीचे से हमने एक door रखा इस साइड आप देख सकते हैं तो इस प्रकार से दोस्तों पूरा details यह आपको यहां पर मिल जाएगा तो इसका measurement की अगर बात करेंगी इसका dimensions तो इसका dimension आप देख सकते हैं 28 feet बाई 40 feet का plan है तो एक bedroom जिसकी यहां पर मिलेगा जिसका size आप 13 feet यानिके 13 feet बाई आपको 12 feet का रूम बेडरूम मिलेगा जिसका size आप देख सकते हैं यह वाला bedroom दोस्तों बात करें साइज तो आप इसका size आपको मिल जाएगा यहां पर 13 feet 4 inch बाई या दोस्तों मिल जाएगा 12 feet का उसके बाद कीचन है तो कीचन का size 8 feet 5 inch बाई आपको 6 feet का मिलेगा उसके बाद यहां पर बात कर है उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे इस steer 3 feet चौड़ाई है देख सकते हैं उसके बाद यह डूर जो रहेगा 3 feet का रहेगा इस steer के नीचे से और यहां पर इस bedroom की उस बात करें साइज देख सकते हैं 10 feet 5 inch बाई आपको यहां पर मिल जाएगा 11 feet का होगे उसके बाद यह व 6 feet 8 inch hall area की बात करेंगे तो यहां पर hall area देख सकते हैं दूस्तों आपको यह मिल जाएगा 10 feet 6 inch बाई आपको मिल जाएगा यह 14 feet 11 inch बात करेंगे काफी ही शांदर प्लान दूस्तों अमित करते हैं कि प्लान काफी ही अच्छा लगा होगा थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडिय कर दो